नमस्कार, स्वागत है आपका newz world india में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। देश भर में कोरोना संक्रमण की स्थिति अब विस्फोटक हो चुकी है। दुनिया में सबसे ज्यादा केस हर दिन भारत में ही आ रहे हैं। कोरोना के नए मामले हर दिन नया रिकॉर्ड कायम कर रहे हैं। तीसरी बार देश में एक लाख से ज्यादा कोरोना केस आए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार पिछले 24 घंटे में एक लाख छब्बीस हजार सात सौ नब्बे नए कोरोना केस आए हैं, जबकि छह सौ पिचासी लोगों की जान चली गई है। हालांकि साठ हजार के करीब लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं। इससे पहले चार और छह अप्रैल को एक लाख से ज्यादा केस आए थे। वहीं कोरोना के बढ़ते खतरे के बीच देश में टीकाकरण अभियान भी तेजी से चल रहा है। लेकिन इस बीच महाराष्ट्र, हरियाणा और उड़ीसा समेत कई राज्यों ने दावा किया है कि उनके यहाँ वैक्सीन की कमी हो गई है। इस बाबत उन्होंने केंद्र सरकार से बड़ी संख्या में वैक्सीन की मांग की है। हालांकि केंद्र सरकार ने राज्यों के इस दावे को बेबुनियादी बताया है। साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज राजधानी दिल्ली में एम्स में कोरोना वैक्सीन की दूसरी डोज लगवाई है। बता दें, पीएम मोदी ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी। इससे पहले पीएम मोदी को भारत बायोटेक की देश में विकसित कोवैक्सीन की पहली डोज एक मार्च को लगी थी। पीएम मोदी ने ट्वीट कर लोगों से वैक्सीन लगवाने की अपील की है। बता दें, पीएम मोदी ने अपने ट्वीट में लिखा, आज एम्स में मुझे कोरोना वैक्सीन की मेरी दूसरी खुराक मिली। टीकाकरण हमारे पास वायरस को हराने के लिए कुछ तरीकों में से एक है। अगर आप वैक्सीन लगवाने के लिए योग्य हैं तो जल्द ही CoWIN dot G O V dot in पर रजिस्ट्रेशन कराकर वैक्सीन लगवाएं। वहीं राज्यों ने भी पाबंदियां बढ़ाना शुरू कर दी हैं बढ़ते कोरोना को देखते हुए। कहीं Night Curfew लगा दिया गया है तो कहीं किसी शहर में संपूर्ण लॉकडाउन लगाने का ऐलान कर दिया गया है। दिल्ली, यूपी, महाराष्ट्र, पंजाब, गुजरात, मध्य प्रदेश समेत कई राज्यों में Night Curfew लगा दिया गया है। रायपुर में संपूर्ण लॉकडाउन लग गया है। इसके अलावा कई जगह स्कूल बंद किए गए हैं। साथ ही कई जगहों पर मास्क नहीं लगाने पर जुर्माने का भी प्रावधान बना दिया गया है। वहीं Night Curfew में भी सिर्फ जरूरी चीजों से जुड़े लोगों को ही निकलने की इजाजत है, लेकिन उनके पास भी अगर ई पास होगा तभी उन्हें Night Curfew में जाने की इजाजत होगी। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए newz world india.